दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक टॉपिक के ऊपर बात करना चाहूंगा और बहुत ही ज़रूरी है Forex market के ऊपर। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो लोग ये चीज़ देखते हैं कि इंडिया में Forex market की जा रही है, बट Forex market इंडिया में लीगल ही नहीं है। अब यहाँ पे बात आ जाती है कि अगर आपको ये बात पता है कि Forex market इंडिया में लीगल नहीं है, बट फिर भी आप में से कुछ लोगों का मैसेज भी था, मैंने देखा यूट्यूब कमेंट के नीचे, एक्चुअल में हुआ क्या, मेरे डैशबोर्ड के ऊपर आपने देखा होगा मैं एम टी फाइव सॉफ्टवेयर को यूज़ कर रहा हूँ। क्यों यूज़ कर रहा हूँ, कॉमन सी बात आ जाती है, आपको वो चीज़ भी एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए, Forex market इंडिया में लीगल नहीं है, पहला पॉइंट। दूसरी चीज़ है, Forex market में काम करना लीगल नहीं है मेरे भाई। Forex market को फॉलो करना हंड्रेड परसेंट लीगल है, ये बात ध्यान रखना। अब बात आती है ये क्या बातें कर रहे हो, कैसे समझे और क्या हम कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं, इसका आंसर इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। बहुत ही ध्यान से वीडियो देखना और पूरा प्रोसेस समझा देता हूं कि अगर आप करना चाहते हो, लाइक काम करना चाहते हो तो क्या करना है, और अगर आप केवल उसको मॉनिटर करना चाहते हो तो क्या करना है। आप काफी लोग कहेंगे भाई मॉनिटर करना चाहते हैं, हम क्यों टाइम पास करें, बट मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, अगर आप अपने थोड़े से टाइम को इन्वेस्ट करके एक ऐसी स्किल को डेवलप कर लेते हो जो दुनिया में किसी भी कोने में रहकर आप काम कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं आएगी, तो I think वो टाइम देना, बहुत ही कीमती टाइम जरूरी है, ठीक है, ताकि आपको एक फील आ पाए कि भाई मेरा कुछ भी ना हुआ ना तो मेरे पास ये तो है। ये बात ध्यान रखना। और मैं खुद भी ये फील फील करता हूं कि हाँ भाई सही बात है, क्यों बात है वो भी समझाता हूं। देखो, Forex की जब बात की जाती है तो Forex है क्या एक्चुअल में? जो भी मनी सिस्टम है ना, टोटल जो मनी सिस्टम हमारा होता है, लाइक बात करें जैसे हम इंडिया में रहते हैं तो इंडिया में इसको कौन रेगुलेट करता है? आरबीआई। ठीक, आरबीआई क्या करता है, पूरे के पूरे मनी मनी सिस्टम को रन करता है। अब पैसा काम कैसे करता है, मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन किया था कि मान लीजिए ये पूरा का पूरा लाइक एक, मैं बहुत ही ध्यान से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, प्लीज इन कॉन्सेप्ट को समझना ताकि आप क्लियरली समझ पाओ कि किस तरीके से ग्रो किया जा सकता है। अगर मैं बात करूं, ये हमारा पूरा का पूरा बॉक्स है, लाइक इसको मैं बोल सकता हूं कि भाई यहाँ पे इंडिया की बात की जा रही है, यहाँ पे बोला गया कि यहाँ पर ना केवल रुपी ही चलेगा, ठीक, यही करेंसी चलने वाली है। और ये करेंसी कौन बना सकता है? आरबीआई। ठीक, किसके कहने पर बना सकता है? इंडियन गवर्नमेंट के। गवर्नमेंट क्या कहेगी, भाई मुझको पैसा चाहिए, तो पैसा चाहिए तो आरबीआई क्या करेगी? बेसिकली आपको पता होना चाहिए कि केवल और केवल ना जो पैसा होता है, लाइक हम कैश में देखते हैं, आपने देखा होगा कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने रेट डाली, भाई करोड़ों रुपए मिल गए, वो कुछ भी नहीं है। एक्चुअल में थ्री परसेंट कह सकते हो जो करेंसी है ना वो पेपर के फॉर्म में है अगर बात की जाए। बाकी सत्तानवे करेंसी जो होती है ना, परसेंट करेंसी, वो किस चीज के ऊपर है? बैंकिंग के पास में। लाइक एक इंसान ने दूसरे इंसान को लोन दिया हुआ है। मैं सिस्टम समझा भी चुका हूं, क्लियर करूंगा ताकि आपको बहुत अच्छे से किस तरीके से Forex काम कर रहा है, कैसे मैं उसका फायदा उठा सकता हूं, आपको क्लियर हो जाए। ये वीडियो देखने के बाद में आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं पड़ने वाली है अगर आप Forex market को समझना चाह रहे हो तो। देखो दोस्तों, होता क्या है, गवर्नमेंट कहती है आरबीआई से भाई मुझको पैसा चाहिए, मुझको सौ करोड़ रुपए चाहिए, तो आरबीआई कहती है जी मालिक बना देते हैं। कैसे बना देते हैं? हवा से। पैसा बेसिकली आरबीआई का बनाना है ना, उसको तो बनाना होता है, दिक्कत क्या है? तो आरबीआई तुरंत बनाकर कहेगी गवर्नमेंट को, मालिक आप एक काम करो, बॉन्ड्स दे दो हमको। गवर्नमेंट कहती है देखो भाई हम इतने टाइम के ऊपर ना आपको ब्याज देंगे वगैरह वगैरह, बॉन्ड्स मिल जाते हैं आरबीआई को। आरबीआई क्या करती है, पैसा छाप कर दे देती है, छापने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटेड सिस्टम के थ्रू बेसिकली बोल सकते हो, लाइक नंबर्स हैं, केवल बात आती है। यहाँ पे तो थ्री परसेंट पैसा है जो कि कैश में घूम रहा है, आप खुद समझ सकते हो कि असली पैसा तो कहीं और ही घूम रहा है ना। तो इस तरीके से गवर्नमेंट बना सकती है पैसा। आप सोचो मैं हूं और एक दूसरा इंसान है, हम लोगों ने मान लीजिए पैसा कमाया, मैंने मान लीजिए मैंने टेन लाख रुपीस कमाया पूरे साल के अंदर कमा लिए, उसके बाद में फिर मैंने यहाँ पे इनकम टैक्स वगैरह सब दिया, अगले साल फिर मैंने दस लाख कमाए। अब होता क्या है, हम यहाँ पे कर रहे हैं भाई इसने चार लाख रुपए या दो लाख रुपए कमाए एक साल, फिर उसके बाद में चार लाख रुपए कमाए। इस तरीके से हम अपना कंपटीशन चल रहा है हमारा कि भाई हम पैसा कमाएंगे, क्लियर। बट यहाँ पर जो ऊपर बैठे हैं इनके पास में तो पूरी की पूरी पावर है ना, लाइक गवर्नमेंट की बात करें तो वो तो आरबीआई से बोल के पैसा बनवा सकती है ना, सिंपल सी बात आती है। और क्या देना होता है उसको, बॉन्ड देने होते हैं। अगर मेरे पास इतनी पावर होती है कि भाई मैं भी बॉन्ड दे देता हूं कि बीस साल बाद आपको इस ब्याज दर पे पैसा वापस मिलेगा, तो कॉमन सी बात है मेरे हाथ में भी पैसा आ जाता। बट ये पावर जो होती है केवल और केवल गवर्नमेंट के पास है। तो यहाँ पर ये ध्यान रखने की बात आती है कि हम लोग कितना भी पैसा कमाते रहें, जब भी चाहे आरबीआई चाहे तभी उस पैसे के अंदर, मान लीजिए यहाँ पे क्या है हंड्रेड है, नंबर्स की बात कर रहा हूं, हंड्रेड है, तो आरबीआई का मन करेगा, गवर्नमेंट बोलेगा पैसा चाहिए, तो पैसा चाहिए तो आरबीआई ने बोला लो भाई ये लीजिए एट पॉइंट और ले लीजिए, तो यहाँ पे प्लस एट पॉइंट और हो गए। इसी तरीके से अगले साल फिर गवर्नमेंट को पैसा चाहिए होगा काम करने के लिए, लाइक लोगों से काम कराने के लिए। गवर्नमेंट पे मान लीजिए पैसा है तो वो लोगों से काम करा पाएगा ना, उनका टाइम वैल्यू को खरीद पाएगा ना, वही चीज। इस तरीके से करते करते लाइक ये नंबर्स बढ़ते रहते हैं एट एट एट। अब सोचो हमारे पास जो पैसा था उसकी वैल्यू तो खुद ब खुद कम होती जा रही है ना, क्योंकि एक बॉक्स के अंदर जो हंड्रेड पॉइंट्स थे जो कि बटने चाहिए थे उसी ऊपर पर गेम चलना चाहिए था। अब यहाँ पे हर बार एट पॉइंट जुड़ते जा रहे हैं, जिसको हम बोलते हैं इन्फ्लेशन। इस सिस्टम को, पूरे के पूरे सिस्टम को रन कौन कर रहा है? आरबीआई। इसी तरीके से ये तो इंडिया की बात हो गई, इसी तरीके से अमेरिका की बात करें, जैसे यूएसडी की बात करें, डॉलर होता है, वहां पे क्या है, फेडरल रिजर्व बैंक जो होते हैं वो इस पर्टिकुलर गेम को प्ले करते हैं, वो भी चाहे कितना पैसा बना सकते हैं, गवर्नमेंट के कहने पर कितना पैसा भी ला सकते हैं, ठीक है। अब सोचो जिस इंसान ने पैसा कमाया कि भाई मैंने तो दस लाख कमाए हैं जी, अब पता लगा पड़ोसी के पास में फ्री ऑफ कॉस्ट और पैसा आ गया, तो आपके पैसे की वैल्यू धीमे धीमे गिरती रहती है। और किसी के पैसे की वैल्यू कह सकते हो गिरेगी कैसे, नया पैसा जब छपता रहेगा। सोचने की बात है ना, यहाँ पे हंड्रेड थे, अभी फिर से एट जुड़ गए एक साल में, अगले साल फिर एट जुड़ गए, फिर एट जुड़ गए। इसी को तो इन्फ्लेशन कहते हैं ना कि आपके पैसे की वैल्यू धीमे धीमे गिरती जा रही है। तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए फोरेक्स जो होता है, फोरेक्स हर देश के अंदर काम किया जाता है, बट बात आती है जब हम इंटरनेशनल लेवल पे काम करते हैं, ये तो इंडिया की बात हो गई। अब इंटरनेशनल लेवल की बात करें तो ये मान लीजिए ये यूएसडी की बात की जा रही है, ये हुआ हमारा अमेरिका, ठीक है। अब बात आती है पूरा का पूरा वर्ल्ड है, ठीक है, एक दूसरे के साथ में भाई ट्रांजैक्शन करने हैं, एक दूसरे के साथ प्रोडक्ट खरीदने हैं, आपको एप्पल का फोन चाहिए तो आपके अमाउंट से मान लीजिए पचास हजार रुपए कटे, रुपीज में कटा, बट वो ट्रांजैक्शन जो होगी, जो अमेरिका जाएगा, किसके पास, जो कंपनी है अमेरिकन कंपनी है, उसको रिसीव करना है, तो वो एक इंटरनेशनल करेंसी के द्वारा ही कर पाता है, जो कि अभी के लिए डॉलर यूज कर रहे हैं। तो ये चीज शिफ्ट होगी डॉलर में, और डॉलर जो होते हैं हमारे देश के पास अगर डॉलर होंगे तभी हम अमेरिका के साथ व्यापार कर पाएंगे। सिंपल सी बात आती है ना, अगर सोचो हमारे पास डॉलर है ही नहीं, हमारे देश की करेंसी जो है उसके पास में डॉलर में शिफ्ट करने की सुविधा ही नहीं है, उस कंडीशन में हम बाहर से कोई चीज़ खरीद या बेच नहीं पाएंगे। वही चीज़ यहाँ पे काउंट होती है। तो यहाँ पे इंटरनेशनल करेंसी जो बात की जा रही है वही डॉलर की बात की जा रही है, इंडिया की बात की जाए रुपए की बात की जा रही है। तो भाइयों इस तरीके से ट्रांजैक्शन हो गई। अब नेक्स्ट बात आ जाती है कि क्या कभी ये बंद होगा? आंसर बहुत ही बड़े वाला है, नो। ठीक, ऐसा नहीं है कि ये बंद हो जाएगा, ऐसा नहीं है कि आपको यहाँ पे आपने काम करना चालू किया और ये बंद हो गया। तो आपको ये चीज़ समझनी है कि आपका रुपये का जो सिस्टम है ना वो अलग है, डॉलर का सिस्टम अलग है, अदर करेंसीज होगी उनका सिस्टम अलग है। तो उनको एक इंटरनेशनल करेंसी उसकी जरूरत पड़ती पड़ती है, तो वो अभी के लिए डॉलर काउंट हो रही है। तो इस तरीके से हमारा कह सकते हो आरबीआई रेगुलेट करता है। अब बात आती है Forex मार्केट में जब हम काम कर रहे हैं तो हम लोगों को ये चीज़ ध्यान रखनी है कि हम जिस देश में काम कर रहे हैं, हमारे देश के अंदर रूल ये है कि हम लोग आरबीआई के रूल्स को फॉलो करेंगे, क्योंकि वही हमारे देश की करेंसी को लाइक कह सकते हो मैनेज कर रही है। हमारे यहाँ पे रूल है कि हमारे यहाँ पे अगर हम ट्रेड करना चाहते हैं तो हमारे ट्रेड करने के लिए यहाँ पे कुछ ही पेयर अलाउ होंगे जो सेवन पेयर आरबीआई ने अलाउ किए। उसके साथ में शर्त लगा दी गई कि सेबी रजिस्टर्ड होने चाहिए जिस भी ब्रोकर के साथ आप काम करना चाहते हो, ठीक, क्योंकि ब्रोकर रजिस्टर्ड जो सेबी होगा तो वहां पे जो बैंक्स होंगे वो बैंक्स भी तो इंडियन बैंक्स होंगे ना जो रेगुलेटेड है किसके द्वारा, लाइक सिंपल सी बात है आरबीआई के द्वारा। तो पूरा गेम जो है इन्होंने अपने लाइक हाथ में रखा हुआ है। अब अगर कोई इंसान इस गेम को लाइक कह सकते हो डिफरेंट गेम प्ले करना चाह रहा है तो उसको क्या करना पड़ेगा, उसको फोरेक्स इंटरनेशनल में जाना पड़ेगा। और वहां पे जाने से इंडिया के रूल्स रोकते हैं आम जनता को कि बेटा तुम वहां मत जाओ, क्योंकि वो मान के चलते हैं कि आम जनता इंडिया में ही रहने वाली है। बट उनमें से कुछ खास लोग जो कहते हैं भाई हमको फोरेक्स इंटरनेशनल लेवल पे करना है, तो वो उस देश की तलाश करते हैं। जैसे आप देश सुनते भी होंगे कि बहुत सारे करोड़पति हमारे देश से डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में जा रहे हैं। रीजन है उसके पीछे, क्योंकि वहाँ पे कुछ ऐसी कंट्रीज होती हैं जहाँ पे टैक्सेशन में फायदा होता है, हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं, लाइक वहाँ पे जो एनवायरनमेंट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अभी आप दिल्ली का हाल देख सकते हो क्या हाल है। तो जो दिल्ली के व्यापारी होंगे अगर उनका बिजनेस ऑलरेडी स्टेबलाइज है, उनको पता है कि लोग मेरे लिए काम कर रहे हैं, तो वो अपनी पूरी फैमिली को लेकर ऐसी जगह पे जाएंगे जहां पर हेल्थ इश्यूज ना हो, ऐसी जगह पे जाएंगे जहां शांति से रह सके और अपने बिजनेस को रन कर पाए। ये बहुत ही नॉर्मल प्रोसेस होता है। तो इसी तरीके से अगर इंडिया में आप काम कर रहे हो, आपको पता है कि भाई ये रूल है और ये रूल को अगेंस्ट में नहीं जा सकता, मुझे यहाँ पे जेल भी हो सकती है, तो उस कंडीशन में आप काम नहीं कर सकते फोरेक्स के अंदर। बट आप काम कर नहीं सकते तो आप उसको मॉनिटर तो कर सकते हो ना, कब तक के लिए, जब तक आपके पास इतना अमाउंट ना आ जाए कि आप यहां से शिफ्ट होकर उस पर्टिकुलर कंट्री तक में शिफ्ट हो जाएं जहां पर वो चीज़ लीगल होती है। और अगर वो आपको करना है तो उसका प्रोसेस बड़ा ही सिंपल सा है। सबसे पहले आपको स्टेप नंबर वन क्या करना है, अपना गूगल ओपन करो। ओपन करने के बाद में सर्च करो लाइक एम टी फोर या एम टी फाइव, ठीक। ये क्या होता है, केवल और केवल सॉफ्टवेयर है।
ये केवल और केवल सॉफ्टवेयर है। काफी लोग सोचते हैं M T four, M T five ही लाइक जो है ना ब्रोकर है, बट ये ब्रोकर नहीं होते, ये एक सॉफ्टवेयर है। जैसे कि मान लीजिए पूरी दुनिया का एक सॉफ्टवेयर बना दिया गया, लाइक पूरी दुनिया का एक करेंसी बना दी जाए कि डॉलर है भाई, इसी से ट्रांजेक्शन होंगी। तो मेन चीज यहाँ पे क्या कर दिया गया, जैसे M T four, M T five, ये एक सॉफ्टवेयर बनाया गया वर्ल्ड वाइड। अब क्या है, कोई भी इंसान अगर चाहता है Forex मार्केट में एक्सेस करना, जैसे कि आप देखते होंगे कि डार्क वेब पे एंटर करना होता है तो टोर लाइक ब्राउजर होता है, ऑनियन ब्राउजर होता है, तो वो चीज़ों में एंटर करना होता है। ऐसे ही अगर हम Forex मार्केट इंटरनेशनल में एंट्री करना चाहते हैं तो इंटरनेशनल लेवल पर एक सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है M T four, M T five. Step number one ये है कि आपको ये जाकर डाउनलोड करना है। स्टेप नंबर टू ये है कि आपको कोई भी ब्रोकर हो, लाइक मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, आप कोई भी लाइक टॉप के जो ब्रोकर होते हैं उनमें जाइए, उनकी वेबसाइट पे जाइए जो आपको जेन्युइन लगते हो। आपने नाम भी सुने होंगे, क्रिकेटर उनका प्रमोशन करते रहते हैं, मैं नाम नहीं लेना चाह रहा हूं, आप समझ गए होंगे। वहां जाएंगे, वहां जाने के बाद में आप उनका जाके डेमो अकाउंट, आप डेमो अकाउंट को एक्टिवेट करेंगे। एक्टिवेट करने के बाद में स्टेप नंबर थ्री, आपने लैपटॉप के अंदर अपना M T four, M T five open करना है। ओपन करने के बाद में डेमो अकाउंट के जो आपको यूजर नेम एंड जो उसका पासवर्ड आपको मिलेगा वो आपको यहाँ पर एम टी फोर या एम टी फाइव जो भी आपने डाउनलोड किया है ना, नॉर्मली एम टी फाइव करते हैं, अपडेटेड है, तो एम टी फाइव के अंदर लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद में ध्यान रखो कि सेम चीजें, सब कुछ सेम रखने के लिए, मतलब सब कुछ सेम है। वहां पे आपको अकाउंट मिलता है, टेन थाउजेंड डॉलर चाहते हैं आप, टेन थाउजेंड डॉलर का मिल जाएगा। वन लाख डॉलर चाहते हैं तो वन लाख डॉलर का आपको वहां पे अकाउंट मिल जाएगा, नो प्रॉब्लम। अब इसी के अनुसार आप ट्रेड कर सकते हो। ट्रेड करने के लिए बेसिकली आपको क्या क्या चीज़ों की जरूरत पड़ेगी, तीन स्टेप आपने फॉलो किए, बहुत ही सिंपल होते हैं। एम टी फोर डाउनलोड करा, एम टी फाइव डाउनलोड किया, डाउनलोड करके आपने किसी भी वेबसाइट पे जाके जो आपका कोई भी ब्रोकर हो, क्योंकि हमें तो पता है हमें काम नहीं करना, पैसा तो ट्रांसफर करना ही नहीं है, तो पैसा ट्रांसफर नहीं करना है तो डरने की क्या बात है, तो डेमो अकाउंट वहां पे हमने बना लिया। बनाने के बाद में एम टी फाइव के ऊपर आए, वहां पे लॉगिन किया। लॉगिन करने के बाद हमारा जितना भी डॉलर का हमने अकाउंट बनाया होगा वो हमें शो होना चालू हो जाएगा। अब आ जाता है असली गेम। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, जो आपने डाउनलोड किया है वहां पे आप कह सकते हो या तो आप लाइक रोबोट रन करोगे, ठीक, या आप मैनुअल करने की कोशिश करोगे। बट मैं आपको एक बात बता देता हूं, जब भी आप फोरेक्स इंटरनेशनल में काम करने की कोशिश करोगे ना, लाइक मेरे पास में काफी सारे क्लाइंट आते हैं, दुबई से हो गया, सऊदी से हो गया, ये सारी जगह से जो आते हैं, मैक्सिमम 99% जो होते हैं वो रोबोट ही रन करेंगे। Forex मार्केट जो होती है वो 24 घंटे चलती है और पांचों दिन चलती है। मैंने आपको बताया भी था कि सेशंस होते हैं कि एक सेशन ये तीन सेशंस होते हैं।
तो इस तरीके से कुछ काम होता है कि भाई पहला सेशन ऑन है हमारा तो ये वाले दो बंद हैं, है ना? फिर ये वाला बंद हो गया आठ घंटे वाला, फिर ये ओपन हो गया तो ये वाला बंद था, फिर ये वाला भी बंद हो गया और ये वाला भी बंद हो गया तो ये वाला खुल गया। तो इस तरीके से बोल सकते हैं मार्केट चौबीस घंटे खुल रही है, ग्लोब घूम रहा है, कॉमन सी चीज आती है। तो आप इतनी देर किसी एक चेयर पे बैठ नहीं सकते ना, हम भी नहीं बैठ सकते और पेशेंस के साथ तो बैठ ही नहीं सकते, क्योंकि इंसान जो है लाइक गलतियां तो करेगा, वो गलतियां ना हो इसके लिए आपको स्पेशली रोबोट को रन करना आना चाहिए। रोबोट की बात की जाए, अब ये रोबोट कहां से मिलते हैं, तो भाई आप क्या करेंगे, एम टी फाइव वेबसाइट पे जाएंगे, वहां पे आपको फ्री रोबोट भी मिल जाते हैं और वहां पे आपको पेड भी मिल जाते हैं। बट मैं आपको एडवाइस दूंगा कि आप पहले फ्री वालों को यूज करने की कोशिश करें ताकि आपको पता लगे काम करना कैसे है। अब ये रोबोट जो है ये बेसिकली फाइल में होते हैं, फाइल डाउनलोड हो जाती है, डाउनलोड होके लाइक हमारे लैपटॉप के अंदर जहां पर एम टी फाइव सॉफ्टवेयर होता है ना, वहीं पे एक फाइल होती है, उस जगह पे उसको पेस्ट करना होता है और वहां पे वो रन हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं आती एंड सारी चीजें ऑटोमेट रहती हैं। अब क्या है, आपका लैपटॉप हमेशा खुला हुआ रहना चाहिए। अब इसके लिए क्या करते हैं हम लोग, वर्चुअल प्राइवेट सिस्टम जो होता है ना वो यूज करते हैं, जिसकी वैल्यू छह सौ रुपये से लेकर या हजार रुपये तक होती है। लाइक नॉर्मली मैं जो यूज करता हूँ वो साढ़े छह सौ सात सौ रुपये का आता है, मंथली बात कर रहा हूँ, मंथली के लिए होता है। उसमें क्या होता है, मान लीजिए आपका लैपटॉप है, अब ऐसा तो नहीं है किसी का भी कोई भाई लैपटॉप है तो वो चौबीस घंटे चलता रहेगा, नॉट पॉसिबल ना। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक सिस्टम होता है, उसके अंदर क्या है, पीछे बैक एंड में विंडो में जा सकते हैं। तो लैपटॉप में एक लैपटॉप होता है जो सर्वर पे होता है, जो कि क्लाउड पे होता है, वो कभी बंद नहीं होता, ये बात ध्यान रखना। तो वहां पे हम क्या करते हैं, वहां पे कोई सॉफ्टवेयर नहीं रन करते हैं, वहां पे क्या है, एम टी फाइव जो सॉफ्टवेयर है उसको ओपन किया। ओपन करने के बाद में क्या किया, जो हमने अपना लाइक जो हमारा जो हमने जो डाउनलोड किया है ना, लाइक अपना फ्री जो इंडिकेटर है या स्ट्रेटजी है, कोई भी कर सकते हैं, जो हमारा एल्गो है जिसको हम रोबोट बोल रहे हैं, इंडिया में इसको एल्गो बोलते हैं, यहाँ पे इंटरनेशनल में इसको रोबोट बोलते हैं, या फिर एक्सपर्ट एडवाइस बोलते हैं, या एक्सपर्ट एडवाइस ई ए बोलते हैं, नॉर्मल भाषा में ना ई ए बोलते हैं फोरेक्स में। तो ये जो ई ए है ना, ये कुछ नहीं है, ये पता है ई ए का मतलब क्या हुआ, ई ए का मतलब है या तो इंडिकेटर, ठीक, इंडिकेटर है वो, या फिर कह सकते हो वो स्ट्रेटजी है जो आपने बनवाई है, तो वो है, उसके कोड को रन कर दिया गया है। वो रन होने पर क्या होगा, जो आपने एम टी फाइव सॉफ्टवेयर ओपन किया है, जो भी चार्ट पे आप उसको लगा रहे हो, उस चार्ट पे वो रन हो जाता है और वो एक्टिवेट हो जाता है। जैसे ही वहां पे बाय का सिग्नल आएगा तो आपका बाय वाला ट्रेड चला जाएगा, जहां पे सेल का सिग्नल आएगा तो सेल वाला ट्रेड हो जाएगा। ये चीज होती है। शर्त बस इतनी है कि आपको अपना लैपटॉप खोल के रखना होता है, बट हमने लैपटॉप ना खोलकर हमने यहाँ पे वर्चुअल प्राइवेट सिस्टम जो होता है वो ले लिया, और ये बहुत ही सस्ते में मिल जाता है इंडिया में। तो वहां पर बैक एंड में क्लाउड सर्वर पे, इंटरनेट पे ये चीज खुली हुई है। और ये बात ध्यान रखना, हमारे घर के लैपटॉप में क्या होता है, मान लीजिए मैं लैपटॉप लेके बैठा हूँ, मेरे पास में इंटरनेट कनेक्शन है, मान लीजिए जियो, जियो से फिर वो एक मेन सर्वर पे जाएगा जो जियो का सर्वर होगा, उससे क्या है फिर वो दूसरी जगह पे जाएगा जहां पे वो बंदा बैठा होगा, दूसरे ऑर्डर मान लो यहाँ पे बाय का ऑर्डर लगा, यहाँ पे सेल का लगा, तो ये, ये कम्युनिकेशन होता है। बट जब क्लाउड सर्वर पे होता है ना तो ये फास्ट, सुपर फास्ट होता है। तो ये बात ध्यान रखो, जो भी सर्वर पे काम करते हैं उनको पता होगा कि ये कितना फास्ट काउंट होता है। एंड यहाँ पे हम लोग काफी सारी चीजें कर सकते हैं, लाइक रैम ले सकते हैं, लाइक बिल्कुल ऐसा सिस्टम मान के चलो कि सिस्टम के अंदर सिस्टम, तो वहां पर ये सारी चीजें रन की जाती है। अब यहां पर पैसे की कोई बात आई नहीं। आप कहोगे कैसे भाई, इंडिया में रूल ये है कि आप अपने बैंक से किसी भी Forex Trading रिलेटेड या फोरेक्स या फिर बाइनरी ट्रेडिंग या फिर कह सकते हो काफी सारी तरीके की ट्रेडिंग होती है, उनमें आप पैसा ट्रांसफर नहीं कर सकते और करोगे नुकसान होगा। जब तक लॉस होगा तालियां, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। जिस दिन वहां से आपको कुछ प्रॉफिट हुआ और वो आपके बैंक में एंटर हुआ, और अगर आप आईटीआर फिल कर, फाइल करते हो और वहां पे एक्सप्लेन करोगे तो आपको प्रॉब्लम भी हो सकती है और आपका अकाउंट सीज भी हो सकता है। चीज होती है, ये बात ध्यान रखना। लोग फंसे हुए हैं और Forex market में हो जाता है, तो Forex market में ये इशू यहाँ पे देखने के लिए होता है। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि Forex market में ट्रांजेक्शन तो हो ही नहीं रही भाई, हम तो डेमो अकाउंट में काम कर रहे हैं। डेमो अकाउंट में काम करने से रोका किसने है? और डेमो अकाउंट में काम करने का मेन मकसद पैसा कमाना नहीं है, सबसे पहले है अपनी स्किल्स को डेवलप करना कि भाई काम होता कैसे है, मुझको पता तो लगे कि ये काम होता कैसे है। अब पता ही नहीं है कि करना कैसे है, देन डेफिनेटली यहाँ पे प्रॉब्लम आती है निकल के। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि हमको करना नहीं है। मैं किसी भी फोरेक्स ब्रोकर को प्रमोट नहीं करता हूं अपने चैनल पे या कहीं पर भी कि आप मुझे पर्सनली भी बात करोगे तो मैं किसी की लिंक दूंगा, ये करूंगा। हम लोग जो काम करेंगे केवल और केवल सेबी रजिस्टर्ड ब्रोकर में काम करेंगे, आरबीआई अप्रूव्ड पेयर में काम करेंगे, जो बैंक होंगे वो इंडियन बैंक होंगे। आपका ट्रांजैक्शन जो होगा वो सेबी रजिस्टर्ड ब्रोकर में होगा, जैसे कि जीरोधा में हो गया, अप स्टॉक्स में हो गया या एलाइज ब्लू में हो गया। ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जेन्युइन ब्रोकर है। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि Forex Trading करनी नहीं है जब तक आप इंडिया में हैं। आपको केवल और केवल अगर स्किल डेवलप करनी है तो ये तरीके से आप अपनी स्किल डेवलप कर लो, कोई रोकेगा नहीं आपको, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। M T four, M T five software laptop में भी आ जाता है, फोन में भी आ जाता है, मेरे सभी लैपटॉप में पड़ा हुआ है, ठीक है। सो डरने की कोई बात नहीं है, आपको ये बात ध्यान रखनी है, डरने की कोई बात नहीं है। बस डरने की बात तब आ जाएगी मेरे भाई जब आप वहां पे बैंक ट्रांजैक्शन करोगे और ट्रांजैक्शन जो है आपकी वो नोट होगी। अगर ट्रांजैक्शन बड़ी है, लोग ऐसे हैं दस दस हजार डॉलर के अकाउंट से ट्रेड कर रहे हैं, भाई आप खुद कॉमन सेंस लगाओ, आप एक इनलीगल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो रहे हो, कल को आपका बैंक अकाउंट सीज हो गया, आपके ऊपर बहुत सारी कह सकते हो रेस्ट्रिक्शन लग गई, तो आप क्या करोगे, फंसोगे ना। तो फंसने से अच्छा है कि स्किल्स को यूज करना है, बहुत अच्छी बात है भाई, स्किल डेवलप करो। किस चीज के लिए कि आज मैं इंडिया में काम कर रहा हूं, पहले इंडिया में रहते हुए इंडियन ब्रोकर के साथ में काम करते हुए प्रॉफिट गेन कर लूं, अपने आप को एक स्किलफुल बना लूं, चार साल तीन साल जो हो जाए, उसके बाद में जब मेरे पास पैसा हो तब मैं कहीं भी जा सकता हूं जहां पे ये Forex market लीगल हो। सिंपल सी बात है, वहां पे जाके कंपनी रजिस्टर करो, जो करना है कर लो, बहुत रास्ते हैं यार। जब पैसा आता है ना खुद ब खुद वो बताता है कि मुझे क्या करना चाहिए, है ना। तो आपको ये चीज लॉन्ग टर्म के लिए प्लान होना चाहिए। मैं फिर कहता हूं भाइयों, मैं कोई भी फोरेक्स इंटरनेशनल ब्रोकर की प्रमोशन नहीं करता। मेरे पास में काफ़ी सारे लाइक ब्रांड भी आते रहते हैं कि भाई ये वाला प्रमोशन वीडियो बनानी है, महीने में दो बार बनानी है, बट जब मैं वो काम खुद नहीं करना चाहता तो आपसे क्यों कराऊंगा। सो ये बात ध्यान रखो, ये वीडियो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए थी। मैं ये बातें बताना नहीं चाहता था क्योंकि काफ़ी सारे लोग इतने बड़े पोपट होते हैं, उनको मना करो ना भाई यहाँ नहीं जाना, वो ऐसे हैं कि यहीं पे जाके देखेंगे, चलो ट्राई तो करें, हज़ार रुपये से दो हज़ार रुपये से ट्राई करें, भाई मत करना। मैं आपको फिर कहता हूँ, केवल डेमो अकाउंट करना चाहते हो कर लो, और वो भी वो करना, ये मेहनत भी फालतू की चीजें होंगी मेरे हिसाब से, मेहनत भी वो करना जो लॉन्ग टर्म जाना चाहता है। मैं फिर कह देता हूँ, मैं तो लॉन्ग टर्म जाना चाहता हूँ, इस वजह से मुझे बातें पता है। अगर आप में से मान लीजिए सौ लोग वीडियो देख रहे हैं, अगर वो दो लोग ऐसे हैं जो सच में लॉन्ग टर्म जाना चाहते हैं, तो नीचे लिखना यस आप ये चीज़ करने वाले हो, ठीक है। मुझे पता तो लगे कितने लोग सीरियसली लॉन्ग टर्म की प्लानिंग बनाना चाहते हैं, ठीक है। सो I wish यार ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी, जो बातें मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता था कर दिया। बाकी मैं चाहता इसको डायरेक्टली डाउनलोड करके सब दिखा सकता था, बट I think उसमें प्रॉब्लम यह है कि वो 98 जो लोग हैं ना, वो बिना मतलब ये चीज़ करके देखेंगे, और मैं ये चीज़ अलाउ नहीं करना चाहता कि भाई ये तुम वो चीज़ करो। जब आपको उस रास्ते पे जाना ही नहीं है तो क्यों पंगा लेना है ना। तो अपना इंडियन वाला जो है ना उसमें ही काम करते रहो, इंडिया में रहते हुए हंड्रेड परसेंट लीगल वे में। बट जो लोग लॉन्ग टर्म की प्लानिंग कर रहे हैं, जिनके माइंडसेट एक अलग लेवल पे है, वो लोग डेमो अकाउंट ज़रूर करें, अपनी स्किल को डेवलप ज़रूर करें। छः सौ हज़ार रुपये जो होते हैं ना यार, ये कुछ भी नहीं होते ट्रेडर के लिए, बात ध्यान रखना। लोग ऐसे चिंदी चोर होते हैं, कुछ तो मैंने देखा ये छह सौ रुपये देने में रोते हैं, कहते हैं हम तो खुद मैनुअली कर लेंगे। भाई नहीं होता भाई, तुम कहाँ बच्चों वाली बातें कर रहे हो, है ना। तो ये चीज़ आपको समझनी है। चलिए जी, इसी के साथ आज की वीडियो बंद करता हूँ। I wish यार ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन काम की होगी आपके लिए। ये नंबर है nine eight three seven four eight two eight nine zero. Second number है eight zero seven seven five two one zero four three, ठीक है। एंड आप चाहें तो वेबसाइट है मेरी एक्सप्लोजिव ट्रेड डॉट इन, यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, जो हम करेंसी में काम करते हैं वहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें मैं अपडेट करता रहता हूँ। आप नीचे वेबसाइट की लिंक दी है मैंने, जाके कंटिन्यू ज्वाइन भी कर सकते हो। बाकी ये नंबर है, किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन हो कि भाई मैं तो जाना चाहता हूँ बाहर एंड काम करना चाहता हूँ, कितना पैसा चाहिए होगा, देखो मैं फिर बता देता हूँ। फंड की बात करें तो कम से कम कम से कम मान के चलो थर्टी फोर्टी लाख रुपीज़ लेके जाने पड़ेंगे बाहर, ठीक है, अगर आप जाना चाहते हो, क्योंकि बाहर जिस भी कंट्री में जाओगे खर्चा भी करोगे, तो इतना तो होना चाहिए ताकि आप एक जेन्युइन कमाई कर पाओ। कोई सोचता हो पचास हज़ार रुपये के साथ में मैं दुबई जाना चाहता हूँ, किस काम के लिए, Forex Trading करने के लिए, ना भाई मत करो, सिंपल सी बात आती है। तो ये उन लोगों के लिए है, थ्रेशोल्ड वैल्यू मैंने जानबूझ के बता दी, तो इससे ऊपर का किसी का फंड होगा ना तो वो जाना एंड तब काम कर सकता है अगर वो जाना चाहता है। क्यों? क्योंकि काफ़ी सारे लोग ऐसे देखते होंगे ट्रेडर लोग जो हैं दुबई वगैरह शिफ्ट हो जाते हैं, उसके पीछे का बहुत पुख्ता रीज़न है भाई, कॉमन सी बात है। जब हम लोगों को दिख रहा है ना कि अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल है यार, इंडिया के अंदर ये चीज़ अलाउ इसलिए नहीं है क्योंकि इंडिया में लोग ऐसे हैं, वो हज़ार रुपये लाइक मान लीजिए दस हज़ार किसी की सैलरी है, वो दो हज़ार रुपये क्या करेगा, सीधा सीधा जुआ खेलने आ जाएगा।
लो जी मैं अभी Forex Trading करना चाहता हूँ, और दो हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार से ट्रेडिंग नहीं होती यार, कॉमन सी बात है। वो स्टार्टिंग कर सकते हो, अपनी स्किल डेवलप कर सकते हो, बट कोई सोचता हो मैं घर चलाऊंगा दस बीस पचास हज़ार रुपए की ट्रेडिंग कर करके, आई थिंक नॉट पॉसिबल मेरे भाई, सिंपल सी बात है। और कुछ तो ऐसे भी आते हैं, वो कहते हैं मैंने लोन लेकर ट्रेड कर रहा हूँ, मैं, मेरा इतना लॉस हो गया है। भाई लोन के पैसे से ट्रेडिंग नहीं होती यार, तुम कैसी चीज़ें करते हो, है ना, कॉमन सेंस नहीं होता काफी लोगों पे, और ये बात गवर्नमेंट जानती है। इससे क्या होगा, मान लीजिए वो दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार कमाने वाला बंदा मान लो लॉस कराएगा तो वो रोएगा सिर पकड़ के, भाई मेरा पैसा तो चला गया। क्यों चला गया? उनको पता है, गवर्नमेंट जानती है कि यहाँ से फिर पैसा बाहर जाएगा, इस वजह से रिस्ट्रिक्शन लगाया गया है, ठीक है। सो आई विश यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होगी। फिर भी किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन है तो नंबर दोनों दिए हुए हैं, इनमें से किसी भी मैसेज कर सकते हो। एंड जो सीरियस लोग होंगे वो ये चीज़ बताना, फोर्टी वन प्लस नाइन्टी वन कितने होते हैं, यहाँ पर मैसेज करके जरा पता तो लगे कितने लोगों ने वीडियो को अंत तक समझा और इसको इंप्लीमेंट करने के लिए अपने आप को तैयार किया माइंड के साथ में, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर दोस्तों।